और क्या हाल भाई सभी का, मैं हूं मिस्टर ghost gaming और आज हम बात करेंगे update zero point nine के बारे में। आज हम देखेंगे कि ज़ीरो पॉइंट नाइन में क्या क्या नया नया चीज़ें आ रहा है। सबसे पहले बात करते हैं हमारा मेन मेनू के बारे में, जो कि फुल डेकोरेट कर दिया है हैलोवीन की तरह। और आपका हैलोवीन आ रहा है थर्टी अक्टूबर को, तो अपडेट तो आपका उससे पहले आ जाएगा, ये आप सभी लोग अंदाज़ा लगा चुके हैं ऑलरेडी। देखिए यार, और उसी के साथ हैलोवीन का म्यूजिक भी बजता रहता है बैकग्राउंड में। आप गेम के अंदर जाएंगे वहाँ भी हैलोवीन का म्यूजिक बजता रहेगा यार। और ये थीम आप चेंज कर सकते हैं, आप सेटिंग्स में जाके ये मेन वाला जो थीम है हमारा क्लासिक का, वो भी लगा सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप गए सेटिंग्स में और थोड़ा सा नीचे जाके आपको मिल जाएगा हमारा क्लासिक वाला मेनू। यहाँ पे आप आपका थीम चेंज कर सकते हैं। अगर आपको हॉन्टेड चाहिए तो हॉन्टेड चूज कर लीजिएगा, अगर आपको क्लासिक चाहिए तो क्लासिक चूज करके आप ओके दबा दीजिए। नेक्स्ट बात करते हैं fpp driving की, और जिसका हम सभी को काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार था, जो कि update zero point nine में आ जाएगा। ये हम बीटा में चला रहे हैं और ये बाइक चला रहे हैं हम एफपीपी मोड में। आप कोई भी मैच के लिए एफपीपी मोड में आपको वहाँ पे सारे व्हीकल एफपीपी में चलाने को मिल जाएगा भाई लोग। और उसी के साथ साथ हर एक व्हीकल में ब्रेक का ऑप्शन भी डाल दिया है, क्या मस्त है यार। और साथ ही साथ ऐड कर दिया है रेडियो। आप बग्गी चलाएंगे, जीप चलाएंगे, दासिया चलाएंगे तो आपको रेडियो सुनाई देगा गाड़ी में। चलिए आप लोगों को सुनाते हैं हम। भाई साहब मज़ा आ गया यार। एक तो आप fpp driving करेंगे, ऊपर से आपको गाड़ी में म्यूजिक भी सुनाई देगा, बहुत सही यार। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चेंज की तरफ, जो कि यार आप सभी को पसंद आएगा। देखते हैं, ये है आपका पीक एंड थ्रो। भाई लोग, आपको अभी ग्रेनेड फेंकने के लिए बाहर निकलने का जरूरत नहीं है। आप जैसे गोली चलाते पिक करके बस अपना मुंडी बाहर निकाल के, वैसे ही अभी आप ग्रेनेड, मोल्टोव, स्मोक, फ्लैश सभी फेंक सकते हैं पिक करके। लेफ्ट एंड राइट पिक करो और ग्रेनेड फेंक दो भाई लोग। काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि आप सभी लोग मुंडी बाहर निकाल नहीं पाते, मतलब पिक नहीं कर पाते ग्रेनेड फेंकने के लिए, और आपको ग्रेनेड फेंकने के लिए बाहर आना पड़ता है जबकि एनिमी वहाँ पे है। तो आपको क्या होता है, एनिमी आराम से मार पाता है। लेकिन अभी ऐसा नहीं होगा। अभी आप लोग बस मुंडी बाहर निकालिए और आपके एनिमी पे ग्रेनेड फेंक दीजिए। भाई साहब बहुत सही। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चेंज की तरफ, जो कि है आप सभी का फेवरेट night mode. भाई लोग night mode यार, चलिए थोड़ा सा खेलते हैं नाइट मोड में।
और आपको नाइट मोड के साथ एक नाइट विजन भी मिलेगा जो कि आपको काफ़ी हेल्प करेगा नाइट मोड में खेलने के लिए भाई लोग। और आप उसको एनेबल और डिसेबल भी कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ कि एनेबल करने में कैसा विजन है और डिसेबल करने में कैसा है। अभी ये मेरा एनेबल है और जैसे मैं इसको डिसेबल करूँगा तो ऐसा लुक आएगा भाई लोग। तो बहुत सही यार, बहुत सही अपडेट है ये वाला। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चेंज की तरफ जो कि आपको बहुत ही पसंद आएगा। चलिए देखते हैं। और ये पता है मुझे कि आप सभी को पसंद आएगा, जो कि है स्पेक्टेट ओपोनेंट। भाई बहुत ही मतलब मस्त चीज डाला है ये वाला इस अपडेट में। जैसे कि आप देख रहे हो उस बंदे ने मुझे मारा, तो अभी यहाँ पे ऑप्शन आया है स्पेक्टेट का, स्पेक्टेट ओपोनेंट। जैसे मैं वहाँ पे क्लिक करूंगा मैं उसको स्पेक्टेट कर पाऊंगा, उसको मैं देख सकूंगा और उसका फुल गेम प्ले देख सकूंगा जब तक वो नहीं मरता है। और आप लोग ये मत सोचिए कि ये वाला स्क्वाड में भी अवेलेबल होगा, स्क्वाड में अवेलेबल है, लेकिन अगर आप स्क्वाड का लास्ट बंदा है और आपको कोई मार दे तभी आप उसको स्पेक्टेट कर सकते हैं। अगर आपके स्क्वाड का बाकी बंदे जिंदा है तो आप उस बंदे को स्पेक्टेट नहीं कर सकते। आप नॉर्मली जैसे करते हैं अपने टीममेट को स्पेक्टेट वैसे कर सकते हैं, क्योंकि अगर वैसा होता तो आप वो अनफेयर हो जाता, क्योंकि कोई बंदा तुम्हारे टीममेट को मार दे और तुम उसको स्पेक्टेट करके उसका फुल लोकेशन अपने टीममेट को दे सकते हो। तो इसीलिए वो वाला ऑप्शन नहीं रखा है। आप अगर लास्ट बंदे हो और आपको कोई मार देता है तभी आप उसको स्पेक्टेट कर सकते हैं। फिर भी यार बहुत सही, बहुत सही ये डाला है, मतलब बहुत सही चेंज है ये वाला स्पेक्टेट एनिमी वाला। मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो भी डाला था कि what should PUBG mobile add, और उसमें मैंने ये वाला चीज़ भी डाला था कि स्पेक्टेट वाला ऑप्शन डाल दो, ताकि मतलब कोई अगर हैक वगैरह करे तभी पता चल जाए। और इससे आपको काफ़ी एडवांटेज भी होगा, जैसे कि आप एनिमी के प्ले स्टाइल देख सकेंगे, वो लोग कैसे खेलता है, दूसरा बंदा कैसे खेलता है, क्या क्या टेक्टिक्स लेके खेलता है, किस टाइप का खेलता है, एनिमी जब सामने हो तो क्या करता है, उसका रिएक्शन टाइम कैसा होता है, आप सभी लोग देख सकेंगे वो वाला। और काफ़ी कुछ हमको सीखने को मिलेगा, क्योंकि देखिए हर एक बंदे का प्ले स्टाइल अलग अलग होता है। तो हम जब भी मरेंगे अपने एनिमी को स्पेक्टेट करेंगे तो उसका प्ले स्टाइल हमको समझ में आएगा। हर एक बंदे का डिफरेंट डिफरेंट प्ले स्टाइल हम लोग देखेंगे, तभी हम लोग काफ़ी कुछ सीख पाएंगे और उसी हिसाब से अपना वाला मिक्स करके हम लोग खेल पाएंगे। तो काफ़ी इम्प्रूवमेंट होगा हमारे भी गेम प्ले में। तो चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चेंज की तरफ। और नेक्स्ट हमारे साथ है हमारा नया gun Beryl M seven six two, जो कि यूज़ करता है seven point six two M O. और ये लाइक ए के एम ही है, डैमेज में आपका रिकॉइल में सारे तरफ से ए के एम ही है। आप उसको ए के एम का सगा भाई बोल सकते हैं।
और ये वाला गन आपको इन्वेंट्री में नहीं दिखेगा अभी बीटा वर्जन में, लेकिन जब अपडेट आएगा तब दिख जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अभी आप अगर इन्वेंट्री में चेक करेंगे कि beryl M seven six two है कि नहीं, तो आप लोग वहाँ पे नहीं देख सकेंगे। आप जैसे ही ट्रेनिंग मोड में जाएंगे आपको वहाँ पे beryl M seven six two gun मिल जाएगा, जो कि अभी हम लोग जा रहे हैं ट्रेनिंग मोड में और देखते हैं गन चला के कैसा है, क्या क्या डैमेज है उसका। हम ट्रेनिंग मोड में आ गया है और हमारा गन ढूंढते हैं। ये रहा beryl M seven six two. अभी हम इसको चला के देखेंगे कैसा है इसका रिकॉइल और किस टाइप से गोली चलाता है हमारा ये गनवा। चलिए भाई लोग टेस्ट करते हैं अपना beryl M seven six two. अभी हम चला के देखेंगे beryl M seven six two और देखते हैं कैसा चलता है ये गन। और आपको बता दूं कि ये गन आप तीन मोड में चला सकते हैं, एक तो है ऑटो, एक बर्स्ट और एक सिंगल मोड में। लेकिन ए के एम आपका सिर्फ सिंगल और ऑटो में चलता है, बर्स्ट मोड नहीं है यहाँ पे। और beryl M seven six two में बर्स्ट मोड चलाएंगे तो आपको एक साथ तीन तीन गोली निकलेगा भाई। एनिमी का अगर पास में हो तो बचने का उसका कोई चांस ही नहीं है, पूरा भून देगा मतलब ये एम सेवन सिक्स टू से। दूसरा गन जो नया है वो है आपका क्यू बी यू, जो कि यूज़ करता है five point five six M O और ये गन सिर्फ आपको sanhok map में ही मिलेगा। क्यू बी you gun आपको सिर्फ sanhok में मिलेगा और beryl M seven six two आपको हर एक मैप में मिल जाएगा। जैसे कि नॉर्मल गन मिलता है ना घर वगैरह में, वहीं पे मिल जाएगा आपको, ऐसा नहीं कि सिर्फ ड्रॉप में मिलेगा। और एक क्यू बी यू यहाँ पे रिप्लेस करेगा मिनी फोर्टीन को। sanhok में मिनी फोर्टीन नहीं मिलेगा आप लोगों को, उसकी जगह पे क्यू बी यू मिलेगा। नेक्स्ट है हमारे साथ स्कूटर भाई साहब, और ये स्कूटर आपको सिर्फ sanhok में मिलेगा, दूसरा मैप में देखने को नहीं मिलेगा। और देखिए भाई कैसे चला रहा है यार मेरा कैरेक्टर ये स्कूटर को। और स्कूटर के साथ साथ आपके आ गया है रोनी व्हीकल। ये देखिए रोनी आपके मुंह के सामने है ये वाला। और ये रोनी व्हीकल भी आपको सिर्फ sanhok में मिलेगा। और ये ज़ीरो पॉइंट नाइन अपडेट में ये दोनों न्यू व्हीकल आ रहे हैं, स्कूटर और रोनी, जो आपको देखने को मिलेगा सिर्फ sanhok map में। और देखिए भाई लोग पीछे लिखा भी हुआ है यार रोनी नाम का। और अभी हम बात करेंगे कुछ दूसरे चेंजेस के बारे में, और उसमें सबसे पहले आता है आपका स्कोप पिकअप लिमिट। आप यहाँ पे लिमिट सेट कर सकते हैं कि आपको कितना कौन सा स्कोप चाहिए। जैसे कि हम लोग एमओ वगैरह का लिमिट रखते हैं, वैसे ही अभी आप लोग स्कोप का भी रख सकते हैं, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है यार ऑटो पिक की वजह से सेम सेम स्कोप काफ़ी बार उठा लेते हैं बंदे, अपना कैरेक्टर उठा लेते हैं। ये देखिए आप लोग स्कोप पिकअप लिमिट, यहाँ पे आप टू एक्स का, फोर एक्स का, एट एक्स, सिक्स एक्स और थ्री एक्स का लिमिट सेट कर सकते हैं। आपको जितना चाहिए उतना लिमिट रख दीजिए यार। आपको दो चाहिए यहाँ पे दो कर दीजिए, चार चाहिए चार कर दीजिए। सबका एक एक रखना सही है ताकि बैकपैक आपका फोकट में फुल ना हो जाए।
चलिए बात करते हैं नेक्स्ट चेंज की तरफ, जो कि है ब्लू जोन। भाई लोग अभी इस अपडेट के बाद जो भी जब भी ब्लू जोन आएगा तो वो पूरा ब्लू वेव की तरह आएगा, जो कि पूरे मैप को कवर करके रखेगा, ना कि एक ब्लू सर्कल जैसे कि पहला अपडेट में आता था। अभी पूरा मैप कवर कर लेगा जब भी ब्लू जोन आएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट है आपका स्कोप चेंजिंग ऑप्शन। अगर आपके पास तीन चार स्कोप है, red dot, two X, four X, six X, eight X, तो आप वहाँ पे चेंज कर सकते हैं सीधा आपके स्क्रीन में टच करके। आपको इन्वेंट्री खोलने का कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि आपका जहाँ पे स्कोप का ऑप्शन है मैप के नीचे, वहीं पे आप क्लिक कीजिए और जितना स्कोप है आपके पास वहाँ पे दिखा देगा और आपके हाथ में करंट गन जो है उसमें वो लग जाएगा जो स्कोप आप चूज करेंगे। और ये बहुत सही चेंज किया यार, काफ़ी टाइम बच जाएगा हमारा अभी। तो इस वीडियो में मैंने जितना हो सके जो जो बड़े बड़े चेंजेस है, मेजर चेंजेस है, उन्हीं को कवर करने का ट्राई किया है। और ऐसे काफ़ी और भी सारे चेंजेस है जो हम छोड़ दिए हैं, क्योंकि एक ही वीडियो में सारे चेंजेस ऐड करेंगे तो काफ़ी लंबा हो जाएगा वीडियो। इसलिए मैंने जितना हो सके जो जो बड़ा बड़ा चेंजेस है उसी को ऐड किया है। और आप बताइए कमेंट बॉक्स पे आपको कौन सा वाला चेंज सही लगा, और अगर आपने कोई दूसरा अच्छा चेंजेस नोटिस किया है बीटा वर्जन में तो प्लीज़ यार कमेंट कीजिए ताकि हम सभी को पता चले उसके बारे में। Anyways, thank you for watching guys, please subscribe my channel if you haven't subscribed yet, और कमेंट लाइक ठोकिए भाई लोग, और जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए। और हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा भाई लोग।